Welcome to my channel gardening at home. और आज मैं आप लोगों से जो शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इम्पोर्टेंट है, स्पेशली हमारे विंटर्स के लिए। और विंटर्स में हमें अपने प्लांट्स में अपनी गुलदाउदी, चाहे हमारी गुलदाउदियाँ हों चाहे हमारे रोज़ेज़ हों, और जो भी हमारे जैसे हमारे मैरीगोल्ड हैं या फिर अभी हमारे देखिए विंटर की साल्विया जो सीडलिंग्स रेडी हुई है और हमने लगा दिया है, तो ये सारे ही प्लांट्स के लिए मेन fertilizer क्या है जो हम अपने सारे ही प्लांट्स में ऐड कर सकते हैं इस समय। जो हमने सीडलिंग्स लगाई हैं या कटिंग्स लगाई हैं अपने विंटर्स के लिए, जो भी प्लांट्स लगाए हैं, अब उनको टाइम है फर्टिलाइज़ करने का, स्पेशली हमारे गुलदाउदियों को, ताकि वो बहुत ही अच्छे से हमें ब्लूमिंग दे आने वाले हमारे विंटर में। तो winterfertilizer आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ और ये अक्टूबर मंथ बहुत ही अच्छा होता है। इसमें हमें अपने सारे ही प्लांट्स, चाहे वो पेरेनियल हों चाहे हमारे विंटर के हों, उन सभी में हमको fertilizer ऐड करना है, वो भी काफ़ी अच्छे से। तो चलिए देख लेते हैं कि कौन सा fertilizer हम ऐड करेंगे अपने बिल्कुल सारे ही प्लांट्स में। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं कौन-कौन से fertilizer हमें देने हैं अपने winter plants में, अपने पेरेनियल प्लांट्स में। और बहुत ही खूबसूरत सी इस समय ब्लूमिंग हो रही है हिबिस्कस में भी, तो आप ये जो fertilizer है ना अपने हिबिस्कस में भी दे सकते हैं। तो आ, बिल्कुल मैंने सारे ही प्लांटर्स की गुड़ाई करवा दी है और अब इसमें ऐड करने वाले हैं हम अपना fertilizer. तो fertilizer बनाने के लिए देखिए यहाँ पे मैंने लिया हुआ है vermicompost. अगर vermicompost आपके पास नहीं है तो आप cowdung mennur भी ले सकते हैं, जो बहुत ही अच्छे से स्टरलाइज होना चाहिए और डिकम्पोज होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने अच्छी खासी क्वांटिटी में vermicompost लिया हुआ है और इसमें हम मिलाएंगे bone meal. और bone meal काफ़ी अच्छा होता है हमारे फ्लावरिंग के लिए। तो अगर आप bone meal प्रेफर, प्रेफर करते हैं, आप उसको ऐड कर सकते हैं, करते हैं तो आप bone meal इसमें ऐड कर लीजिए। और साथ ही में देखिए इस समर में तो हम लोग DAP वगैरह नहीं यूज़ करते हैं, पर इस समय आप DAP भी यूज़ कर सकते हैं और seeweed granual भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं सीवीड्स ग्रैनुअल को यूज़ कर रही हूँ, तो आप इसमें DAP भी कुछ दाने डाल सकते हैं। seeweed granual मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ, ये भी काफ़ी अच्छा fertilizer होता है हमारे प्लांट्स के लिए। साथ ही में समर में हम लोग potash नहीं ऐड करते, पर विंटर में आप इसमें potash ऐड कर लीजिए, जिससे हमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग मिलेगी हमारे विंटर्स के लिए। बहुत ही अच्छा खाद होता है। और इसी में हम डालेंगे fungicide पाउडर और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद डालते हैं अपने सारे ही प्लांट्स में। और अगर आपके पास नीम की खली है तो आप इसमें नीम की खली भी आ, अच्छी खासी क्वांटिटी में डाल दीजिए, वो भी बहुत ही अच्छा होता है। इस समय मेरे पास अवेलेबल नहीं है तो मैं उसे नहीं डाल रही हूँ। आप इसमें नीम की खली भी डाल दीजिए। और epsom salt हो आपके पास तो आप इसमें epsom salt भी ऐड कर सकते हैं, तो वो मैं लाना भूल गई, अभी मैं उसको ला के उसको भी ऐड करूँगी। और ये हम अपने सारे ही winter plants में देने वाले हैं। ये हमारे जितने भी मैरीगोल्ड वगैरह हैं ना, सब में मैं ये fertilizer ऐड करूँगी, चाहे हमारे गुलदाउदियाँ हों चाहे रोज़ेज़, तो सभी पे ये fertilizer हम ऐड करेंगे। तो चलिए फटाफट से इसे ऐड कर लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये fertilizer मैंने मिक्स कर लिया है और इसमें मिला दिया है थोड़ा सा नीम की खली और epsom salt भी, तो लाना भूल गई थी वो मैं। और इस तरीके से गुड़ाई करने के बाद हम अपने सारे प्लांटर्स में इसको ऐड कर देंगे। देखिए ये हमारे मैरीगोल्ड, तो छोटे जो गमले हैं उसमें आप थोड़ा एक मुट्ठी से कम ये खाद ऐड करिए। और ये fertilizer आप अपने अडेनियम में भी दे सकते हैं, जो अब अभी आपको बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग दे रहा होगा। तो ये देखिए मैंने अडेनियम में भी ऐड कर दिया है। ये सारे अडेनियम में मैं ऐड कर दूंगी और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। गुड़ाई मैंने सारे ही प्लांटर्स की कराई हुई है, तो इस तरीके से हम डाल देते हैं और ये हम अपने गुलदाउदियों में भी ऐड कर देते हैं। तो जो बड़े गमले हैं आप उसमें एक से डेढ़ मुट्ठी ये fertilizer ऐड कर दीजिए और इसके बाद अपने बिल्कुल मिट्टी को इस तरीके से मिक्स कर दीजिए खाद, ताकि हमारे प्लांट्स को अच्छे से मिल जाए। और उसके बाद आप वाटरिंग कर दीजिए। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आप लोग भी अपने प्लांट्स को और हेल्दी बनाएंगे और आगे आने वालों में बेहतरीन फ्लावरिंग पाएंगे। तो देखिए हमारे winter plants में बिल्कुल हमारे मैरीगोल्ड जो है वो ब्लूमिंग करना स्टार्ट कर दिया है। तो चलिए इसी के साथ आप लोगों से लेती हूँ विदा, फिर मिलूंगी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thanks for watching and happy gardening to all of you.